तो चलिए हम लोग फिर से पढ़ेंगे inorganic reaction trick जो हमारा चल रहा था, इसमें आ गया part number three. Part number three है जो बहुत ही अच्छा और हल्का रिएक्शन है, कोई बात नहीं, आइए देखते हैं। लिखा हुआ है reaction of metal with nitrogen. Metal को nitrogen के साथ रिएक्शन करवाना है, तो जब भी रिएक्शन करवाएंगे तो metal नाइट्राइड का फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी metal नाइट्राइड आर फॉर्म। जैसे metal के जगह पर आ गया metal मेरा कैल्शियम, तो कैल्शियम जब nitrogen के साथ रिएक्शन करेगा तो कैल्शियम नाइट्राइड बोलेंगे। मैग्नीशियम जब nitrogen के साथ रिएक्शन करेगा तो ये जो प्रोडक्ट आएगा उसको बोलेंगे मैग्नीशियम नाइट्राइड। ऐसे है। सिल्वर जब nitrogen से रिएक्शन करेगा तो जो मेरा प्रोडक्ट देगा उसको बोलेंगे सिल्वर नाइट्राइड। जब पोटेशियम nitrogen से रिएक्शन करेगा तो जो प्रोडक्ट आएगा उसको बोलेंगे, उसका नाम होगा पोटेशियम नाइट्राइड। ठीक, उसी तरह जब सोडियम रिएक्शन करेगा nitrogen के साथ तो सोडियम नाइट्राइड बोलेंगे। चलिए बारी बारी से देख लेते हैं कैसे इसका रिएक्शन होगा। शुरू में है कि मेरा metal है कैल्शियम जो nitrogen के साथ रिएक्शन करेगा। चलिए प्लस माइनस आपको पता करना है। कैल्शियम पे दो प्लस होता है, सबको मालूम है, ठीक है, कैल्शियम पे दो प्लस होगा। चलिए अब nitrogen है तो nitrogen पे तीन माइनस होता है। कितना माइनस होता है? nitrogen पे तीन माइनस होता है। चलिए जब क्रॉस मल्टीप्लाई इसको करेंगे तो ये वाला थ्री इसके बेस में आएगा और ये वाला दो इसके बेस में यहाँ पर आएगा, मतलब कैल्शियम के नीचे तीन हो जाएगा और अब nitrogen के नीचे दो, ये वाला दो वहाँ चला आएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई इसी को बोलते हैं। प्लस माइनस को हटा देना है इसमें, यानी हो जाएगा C A three N two हो जाएगा। इसका नाम क्या है तो आप लोग नाम यहाँ से सेट कर सकते हैं, metal नाइट्राइड यानी कैल्शियम नाइट्राइड आप कह सकते हैं इसको, calcium N I T R I D, ऐसा ही आपको नाम दे देना है। पार्ट टू में वन में जो हम नाम नहीं दिए हैं तो यहाँ जो लिखा हुआ है उसी के अनुसार आपको सेट कर लेना है। ठीक, तो चलिए ये वन है, अब दो नंबर देखेंगे, बिल्कुल आसान है, अपने से भी आप बना सकते हैं। उसके बाद है मैग्नीशियम एम जी और एन टू आपस में रिएक्शन करेगा। तो चलिए इसका प्लस कितना होता है, तो एम जी पर होता है दो प्लस। चलिए nitrogen का अगर हम बात करें तो nitrogen पे हो जाता है तीन माइनस। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाला तीन इसके बेस में आएगा, ये वाला दो इसके बेस में आएगा, यानी M G three N two हो जाएगा। तो यहाँ पर लिख देंगे हम M G three N two लिख देंगे। इसका नाम है मैग्नीशियम नाइट्राइड। ठीक है, metal नाइट्राइड पे सेट कर लेना है। अब थर्ड नंबर में है, देखिए थर्ड नंबर में क्या है, ए जी मतलब सिल्वर है बाबू, सिल्वर अब हमारा nitrogen से रिएक्शन करेगा। तो देखिए कितना आसान है, सिल्वर पर ए जी पर वन प्लस आपको लेना है, ए जी पर वन प्लस और nitrogen पे तीन माइनस लेना है, क्रॉस मल्टीप्लाई आपको करा देना है। तो ए जी और इसका तीन इसके बेस में आ जाएगा और ये nitrogen है तो इसका वन यहाँ आ जाएगा। तो आप वन को आसानी से हटा भी सकते हैं, वो साइलेंट मोड में हो जाएगा, मतलब ए जी थ्री एन हो जाएगा। इसका नाम है सिल्वर नाइट्राइड। अपने से इस metal नाइट्राइड पर आप सेट कर सकते हैं, ठीक। ये तो वन टू थ्री हम लोग समझ लिए। अब आया फोर नंबर। फोर में क्या है तो पोटेशियम से रिएक्शन करेगा मेरा nitrogen. तो पोटेशियम पर एक प्लस होता है, nitrogen पर तीन माइनस होता है। अब दोनों का आप जोड़ लीजिए, के पर ये वाला तीन आ जाएगा और इस nitrogen पे यहाँ वन छुपा है, यही वन आ जाएगा। इस वन को आप हटा भी सकते हैं, साइलेंट भी हो सकता है। के थ्री एन हो जाएगा, के थ्री एन हो जाएगा। इसका नाम क्या है तो पोटेशियम नाइट्राइड आप बोल सकते हैं, इसका नाम पोटेशियम नाइट्राइड होगा। पोटेशियम एक metal है तो यहाँ से metal और ये नाइट्राइड है तो लिख देंगे metal नाइट्राइड यानी पोटेशियम नाइट्राइड लिख देंगे। और बताएं पाँच नंबर में सोडियम से रिएक्शन करवाना है nitrogen, यानी nitrogen रिएक्शन करेगा सोडियम के साथ। तो सोडियम जो है हमारा वन प्लस बनाता है और nitrogen जो यहाँ से है तो वो तीन माइनस बनाता है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर देने का बात है तो सोडियम पर ये वाला तीन आ जाएगा और इस nitrogen पे यहाँ से प्लस वन आ जाएगा, वन लिख देंगे। वन को आप हटा दीजिए, साइलेंट हो जाएगा वन। तो आप एन ए थ्री एन भी लिख सकते हैं। मेरा रिएक्शन बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। इसका क्या नाम है तो ये सोडियम है और इसमें आपको नाइट्राइड बोल देना है, सोडियम नाइट्राइड। तो चलिए दोस्तों, कितना अच्छा और इजी रिएक्शन था, बहुत ही इजी रिएक्शन था। दो मिनट पाँच मिनट लगा होगा, ज़्यादा नहीं लगा होगा। तो ये सब अभी हल्का फुल्का रिएक्शन है, आएगा आपका वाला, मतलब, अ, क्लास ट्वेल्व में जो मेन मेन है वो भी आने वाला है, अभी तो शुरुआत है। चलिए वीडियो को आप शेयर कीजिए, अच्छा से पढ़िए, बाय।